कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नहीं वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस की Redmi A3 फॉन में आप लोग फॉन्ट स्टाइल को कैसे चेंज कर सकते हो अगर आपके पास एक Redmi A3 फॉन है और इस फॉन में जो आपको अपने टेक और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिए तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं font style को change करने के लिए आपको सबसे पहले जाना है अपने font के settings में settings में जाने के बाद थोरा सा नीचे scroll down करेंगे तो आपको एक option मिलेगा display का तो इस display के लिए click करेंगे click करने के बाद नीचे scroll down करेंगे तो font का option मिलेगा font पे click करेंगे और आपको इसके लिए आपको अपने font के data या आप लोग wifi से भी connect कर सकते हो connect करती है यापर बहुत सारे font style आपको देखने को मिलेंगे नीचे scroll down करेंगे तो free में मिलेंगे तो यापर से जो भी free है और जो भी आपको पसंद आ गया है उस पे आपको click कर देना है click करने के बाद यह जो font style है वो यापर loading वगरा होने लगेगा loading होने के बाद यापर से आपको download का भी option मिलेगा तो मैं आपको download करके भी दिखा देता हो गाई तो यापर देख सकते loading हो रहे है यापर थोरा सा wait कर लेंगे क्योंकि मैरा internet connection है जो थोरा सा slow है तो यापर loading जो है ज्यादा ले रहे है तो यापर से हम थोरा सा wait कर लेंगे गई वेट करने के बाद यापर आपको download का option मिल जाएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं, just a second दिखा रहा है यहाँ पर, और यहाँ पर जो है, loading हो चुका है, देख सकते हैं, free का option आएगा, free पर click करेंगे, click करने के बाद यह जो font style है, यहाँ पर इस तरीके का देखने को मिलेगा, और यहाँ पर यह जो है, downloading भी होने लग जाएगा, तो font style को जो है, आप लोग अपने font में लगा भी सकते हो, तो यहाँ पर मैं आप दिखा होंगा, गास लगा के, तो देख सकते हैं, download हो चुका है, download होने के बाद apply का option आएगा, apply पे click करेंगे, तो यहाँ पर अपने font को reboot करना होगा, reboot पे click कर देंगे, तो आपका font जो एक बाद मिलते का लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए, बाब आए